UTTAR PRADESH सरकार में मंत्री Dayashankar Singh जी हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं। आज तमाम मुद्दों को लेकर उनसे बात करेंगे। सर, मुख्यमंत्री जी ने सुबह प्रेजेंटेशन देखा, किस चीज़ का प्रेजेंटेशन था और आप लोगों को क्यों बुलाया गया था वहाँ पे?
देखिए, आज भारत सरकार से जो योजनाएँ आ रही हैं उसके बारे में चर्चा हुआ। जो रोड सेफ्टी पर हम लोग क्या-क्या काम किए हैं और क्या-क्या काम अभी बाकी है, उस पर माननीय मुख्यमंत्री जी ने हम लोगों से जानकारी लिया और आगे कैसे बेहतर ढंग से कर सकते हैं। हम लोगों के जो डिपो, बस के डिपो बनने हैं, वो अभी कि, कितने बने प्रगति हुआ और आगे कैसे उसको और हर ज़िले में कैसे इसको कर सकते हैं। और हर एक क्योंकि अभी हमने तेईस को किया है और भी ज़िलों में हर जनपद में इसको आगे बढ़ाना है, इसके बारे में चर्चा हुआ। सबसे बड़ी आज की उपलब्धि रही कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने निर्देशित कर दिया आवास विकास, विकास प्राधिकरण या जो भी औद्योगिक विकास के जो अभी जो भी योजनाएं बनेंगी और जो भी नई उनकी कॉलोनियाँ डेवलप होंगी, चाहे वो इंडस्ट्रियल हो चाहे आवासीय हो, उसमें जिस तरह से अस्पताल, पार्क, विद्यालय के लिए जो प्लॉट रखते हैं, उसी तरह से जो उनके पाँच प्रतिशत जो है फैसिलिटीज़ के लिए आरक्षित रहता है, उसमें बस डिपो का अनिवार्य रूप से चिन्हित करें, जो है, जो कि हम लोग को बहुत दिक्कत होती है बाद में ज़मीन के लिए, तो इसलिए पहले से ही उसमें उस योजना में ही सम्मिलित रहेगा। हर, चाहे वो विकास प्राधिकरण की योजना हो, चाहे आवास विकास की योजना हो, चाहे औद्योगिक विकास की योजना हो, वहाँ पर डिपो के लिए हम लोग के लिए जगह निर्धारित रहेगी।
सिटी डेवलपमेंट जो प्लान तैयार हो रहा है उसके तहत आप लोगों को लिए भी बैठक में शामिल करने के निर्देश दिए जो है वो दिए गए थे।
जी, और जो हमारे जितने अभी बाईपास हैं, एक्सप्रेसवे हैं, वहाँ पर भी अब डिपो बनाने के लिए, क्योंकि शहर में बहुत जाम की भी समस्या होती है, तो बाईपास पर भी बस डिपो बने, जो हाईवे हैं उस पर भी बस डिपो बने, तो शहर का जो है थोड़ा लोड कम होगा।
और भी बसों में इजाफा करने के लिए जा रहे हैं आप लोग, क्या सिटी बसों में और भी बसें जो है वो चलानी है?
सिटी बसें नहीं आ रही हैं और हम लोग ये इस बस में सात हज़ार का लक्ष्य रखे हैं कि कुंभ तक, महाकुंभ तक हम लोग सात हज़ार नई बसें खरीद लेंगे।
एक सवाल ये था कि रामनवमी के मौके पर पर्यटन विभाग ने एक निर्देश जारी कर दिया है कि पर्यटन विभाग से संबंधित जो भी मंदिर हैं अब वहां राम कथा का आयोजन किया जाएगा, रामायण का आयोजन किया जाएगा।
नहीं, बहुत ही सराहनीय कार्य है, क्योंकि राम कथा या रामायण होने से लोगों में पहले हर घर घर रामायण हुआ करता था, हर घर में रामायण की प्रतियाँ रखी जाती थी। शाम के समय हमारी सभी माताएं बहनें बैठ करके कोई घर का जो बुजुर्ग होता था वो रामायण का पाठ करता था और घर परिवार के सभी सदस्य वहाँ बैठ करके सुनते थे। तो एक जो रामायण एक ऐसा ग्रंथ है जो आदमी को जीवन के हर पहलुओं को सही ढंग से जीने का एक सीख सिखाता है। ये इस तरह की कार्यक्रम से समाज में बहुत अच्छा सकारात्मक संदेश जाएगा और लोगों में एक स्वयं अनुशासन की प्रेरणा मिलेगी।
धर्म की बाजीगरी कर रहे हैं, विपक्ष का आरोप है कि धर्म की बाजीगरी कर रहे हैं, चुनाव चूंकि नज़दीक है तो इसलिए अब धर्म की बाजीगरी शुरू कर दी भाजपा ने।
देखिए, ये वो लोग कहते हैं जो केवल धर्म की राजनीति करते हैं। भाजपा कभी हर धर्म के लोगों को ये समान भाव से समझती है और सबका सभी धर्मों का आदर करती है।
एक सवाल ये था कि माफियाओं पर बुलडोज़र चल रहा है, आ, अभी इनाम की राशि बढ़ा दी गई है अतीक अहमद के परिवार के और तमाम लोगों के ऊपर जो वहाँ शूटर शामिल थे।
ये तो भाई UTTAR PRADESH में कानून का राज है और अपराध पर जीरो टॉलरेंस की नीति पर ये सरकार चल रही है। ये तो पुलिस के लोग जो भी उचित समझते हैं उसको करते हैं।
एक आखिरी सवाल और ले लीजिए। एक आरोप आप लोगों पर, बड़ा आरोप समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव ने लगाया है कि आप लोग बसपा का टिकट आप ही लोग फाइनल कर रहे हैं।
हाँ, वो बसपा से हम ही लोगों ने उनको समर्थन भी करवाया था कि दोनों लोग एक साथ 2019 में समर्थन जो आपस में मिलकर लड़े थे वो भी भाजपा नहीं कराया था। भाई जो चुनाव हारे हैं वो सब तो भाजपा कराती है, 14 में भाजपा करा दी, 17 में करा दी, 22 में करा दी, तो हर समय जो है भाजपा कराती है। अब ये तो उनको खुद आत्मचिंतन करना चाहिए इस बात को लेके।
बातचीत के लिए शुक्रिया। Dayashankar Singh जी को सुना आपने, बड़ी ही बेबाकी से उन्होंने अपनी बातें रखी और साफ तौर पर यही कहा कि जब समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी का गठबंधन हुआ था तो क्या इसमें भी भारतीय जनता पार्टी का हाथ है, इसको अखिलेश यादव को स्पष्ट करने की ज़रूरत है। कैमरामैन सौरभ के साथ सीमा नकवी, BHARat SAMACHar, लखनऊ।